Hello everyone, welcome to Indian Xtreme Audio. और आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं एक बहुत ही स्पेशल amplifier board, जो कि दोस्तों आपने वीडियो के टाइटल से तो समझ ही लिया होगा। ये है T D S seven two nine four limited edition, हमारा ग्रीन एडिशन बोर्ड। तो आइए जल्दी से इसे रिवील कर देते हैं। तो ये है T D S seven two nine four stereo audio amplifier board. तो सबसे पहले हम इस amplifier board की दोस्तों लुक्स की बात कर लेते हैं। तो जो लुक्स है वो कुछ कुछ ऐसा दिखता है ये बोर्ड, और जो साइज़ है बोर्ड का वो आप देख सकते हैं। ये देखिए, एक हाथ में ये बड़ी ईजिली आ जाता है, इतना सा ही बोर्ड है, बहुत कॉम्पैक्ट बोर्ड है ये। स्पेशली हमने निकाला है ये इसी पर्पस के लिए कि साइज़ ये कम ले और पावर आपको बहुत अच्छी ये डिलीवर करेगा, क्योंकि दोस्तों ये T D S seven two nine four I C है जो कि कैपेबल होती है नाइन्टी वाट्स पर चैनल डिलीवर करने के लिए इंटू फोर ओम्स। तो ये छोटा सा ही सर्किट इनफ है, मोर देन इनफ है I would say home audio के लिए। Home audio अगर आपको चलाना है, टू चैनल्स चलाना है, स्टीरियो चलाना है, तो ये one of the best options रहता है जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। बात कर लेते हैं कंपोनेंट्स की इसके अंदर। सबसे पहले तो आप ओवरऑल देखें अगर, तो बोर्ड जो है, बोर्ड का कलर है ग्रीन, पी सी बी का भी कलर है ग्रीन, और इवन हीट सिंक भी दोस्तों हमने इस बार ग्रीन कर दिया है, because Indian Xtreme Audio आपके लिए हर वक्त हमेशा यूनिक प्रोडक्ट्स, अच्छे प्रोडक्ट्स, जेन्युइन चीज़ें ही लेकर के आता है। तो ये है इसकी हीट सिंक ग्रीन कलर की, ये भी हमने ग्रीन एनोडाइज कर दी है। अब बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल होगा कि ग्रीन करने से या किसी कलर को करने से, इसको एनोडाइज करने से हीट सिंक को क्या फ़र्क पड़ता है। तो बेसिकली दोस्तों इसका एक आर्टिकल है, हम नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देंगे, और नहीं तो मैं भी आपको बता देता हूँ। तो प्राइमरीली जो इसका बेनिफिट है कलर करने का, एनोडाइज करने का, वो ये होता है कि जब हम कलर कर देते हैं, एनोडाइज कर देते हैं हीट सिंक को बेसिकली, तो होता क्या है कि जो कंडक्टिविटी है ना उस पर कोई भी इम्पैक्ट नहीं बढ़ता। हालांकि कंडक्टिविटी कुछ केसेस में इम्प्रूव भी होती है। उसका रीज़न ये है कि जब इसे हीट सिंक को एनोडाइज किया जाता है तो पहले इसकी जो ऑक्साइड है, जो ऑक्सीडाइज हो जाती है लेयर, ऑक्सीडाइज लेयर को हटाते हैं और उसके बाद एनोडाइज किया जाता है, जिससे कि जो हीट सिंक है वो थोड़ा प्रोटेक्ट हो जाती है, ऑक्सीडाइज नहीं हो सकती। अब अगर मैं इसे एक साल के लिए, दस साल के लिए भी रख दूंगा ऐसे ही, तो ऐसे ही ग्रीन चमकती रहेगी, इसमें ऑक्सीडाइज नहीं होगा ये। तो एक बेनिफिट दोस्तों ये आ जाता है। दूसरी चीज़, अगर हम हीट ट्रांसफ़र की बात करें तो हीट ट्रांसफ़र पे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ता अगर हमारी हीट सिंक एनोडाइज्ड हो। और तीसरी चीज़ है aesthetic purposes. As you all know कि एस्थेटिक्स जो है वो इम्प्रूव होते हैं, सुंदर लगता है सर्किट, ग्रीन कलर जैसे आप देख सकते हैं कितना अट्रैक्टिव लग रहा है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस बोर्ड की सबसे मेन, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ की, जो कि है ऑडियो एम्पलीफायर आईसी। तो यहाँ पर है T D S seven two nine four I Cs दो दो, तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो ये आईसी आपको थोड़ी सी अलग लग सकती है, जिसमें लिखा है T D S seven two nine four Singapore. तो मैं आपको आईसीज दिखाता हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्योंकि है ये। यहाँ पर दोस्तों मेरे पास है दो आईसीज, एक है normal seven two nine four जो कि आपने यूजुअली देखी होगी, ये काफ़ी ज़्यादा मार्केट में अवेलेबल हो जाती है, काफ़ी ईजिली अवेलेबल हो जाती है। और दूसरी जो आईसी है वो है ये वाली T D S seven two nine four, जिसमें नीचे की तरफ दोस्तों एक सिंगापुर लिखा होता है। तो एक्चुअल में दोस्तों इसका यूज़ करने का यही रीज़न है कि हमने बाहर से एक सर्किट मंगवाया था काफ़ी पहले सेवन टू नाइन फोर का ओरिजिनल सर्किट, तो उसके अंदर हमें दोस्तों ये वाली आईसी लगी हुई दिखी थी, सेवन टू नाइन फोर नीचे सिंगापुर की लिखा हुआ था। तो हमें दोस्तों इस वाली आईसी की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी लगी, तो हमने इसी वाली आईसी को उसी टाइम से ढूंढना शुरू कर दिया और काफ़ी मुश्किलों के बाद ये आईसी फाइनली हमें मिल पाई और बहुत ही कम क्वांटिटी में मिल पाई है। तो जिससे कि दोस्तों हो सकता है आपको फ्यूचर में ये आईसी ना देखने को मिले, तो आपको दोस्तों इस बोर्ड में यही वाली आईसी देखने को मिलेगी। और अगर आप इंटरनेट पे सर्च भी करेंगे T D S seven two nine four fake versus original या रियल वर्सेस फेक, तो आपको कुछ आर्टिकल्स मिलेंगे जिसमें ये सिंगापुर वाली आईसी को ही रियल बताया गया है और नॉर्मल वाली आईसी में उन्होंने बताया है कि आपको फेक भी मिलने के चांसेस होते हैं। हालांकि नॉर्मल विदाउट सिंगापुर वाली भी आईसी ओरिजिनल हो सकती है, बट जो ये सिंगापुर वाली है ये तो डेफिनेटली जेन्युइन आईसी ही है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा और कंपोनेंट्स के बारे में, जैसे कि इसकी पीसीबी। तो बैक साइड से अगर हम देखें तो बैक साइड से बोर्ड कुछ ऐसा दिखता है। यहाँ पर हमारी एक्सट्रीम ऑडियो की ब्रांडिंग आपको दिखने को मिलेगी। और अगर बात करें कंपोनेंट्स की क्वालिटी की, तो इसके अंदर जो सारे रेजिस्टेंस एंड कैपेसिटर्स हैं दोस्तों, इस बार हमने सारे resistance and capacitors Vishay electronics के लगा दिए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए, तो ये जो है दोस्तों ये है विषय इलेक्ट्रॉनिक्स, यहाँ पर आप ब्रांडिंग देख पा रहे होंगे। तो विषय के जो कंपोनेंट्स होते हैं वो दोस्तों जेन्युइनली बहुत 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 ज़्यादा हाई क्वालिटी के होते हैं। और अगर आप मार्केट में भी जाएंगे, विषय के कंपोनेंट्स आप किसी भी टाइम कभी भी पूछ लेना, जो इनके प्राइजेज होते हैं वो दूसरे और लोकल नॉर्मल कंपोनेंट्स से डबल या ट्रिपल रेट्स पे ही आपको मिलेंगे, because इनकी जो रिलायबिलिटी है और क्वालिटी होती है वो टॉप नॉच होती है हमेशा। तो वही है इसमें रेजिस्टेंस एंड कैपेसिटर्स सारे के सारे विषय इलेक्ट्रॉनिक्स के लगाए हैं। अगर आप यहाँ पर देखें, ये जो है ये रेजिस्टेंस है, ये ग्रीन कलर के, ये विषय इलेक्ट्रॉनिक्स के क्वार्टर वाट रेजिस्टेंस होते हैं, क्वार्टर वाट, सारे के सारे क्वार्टर वाट रेजिस्टेंस है। और ये आप इलेक्ट्रोलिटिक कैप्स देख रहे हैं यहाँ पर, इलेक्ट्रोलिटिक कैपेसिटर्स, ये भी विषय इलेक्ट्रॉनिक्स के हैं। और बात करें ये इनपुट कैपेसिटर की, इसकी ये वन यू एफ है, वन यू एफ बेसिकली ये बॉक्स टाइप है, विषय का ही है ये भी। ये सारे के सारे जो हैं बॉक्स टाइप कैपेसिटर्स लगाए हैं इसके अंदर, नॉन पोलर।
और पावर कैपेसिटर्स जो हैं इसके अंदर वो है forty seven hundred microfarad thirty five volts के। That means आप इस सर्किट को easily twenty four zero twenty four volt supply दे सकते हैं, जो कि आपको इस कनेक्टर के थ्रू देनी है। ये जो रेड कलर का आप कनेक्टर देख रहे हैं ये पावर का है, twenty four zero twenty four volt A C. लेकिन हम स्टिल रिकमेंड करेंगे कि आप इसे ट्वेंटी ज़ीरो ट्वेंटी वोल्ट्स पे चलाएं। उसका रीज़न ये है दोस्तों कि T D S seven two nine four I C class A B है, pure class A B I C. तो ये आई सी जब चलती है ना तो बहुत ज़्यादा हीट जनरेट करती है। जिन लोगों ने ये यूज़ करी है सेवन टू नाइन फोर वो ऑलरेडी जानते हैं कि ये T D S seven two nine four कितनी ज़्यादा हीट करती है। तो इसलिए it is recommended कि आप ट्वेंटी ज़ीरो ट्वेंटी चलाएँ तो आपको आउटपुट जो मिलेगी वो मिलेगी sixty plus sixty watt easily मिल जाएगी आर एम एस, जो कि दोस्तों Home audio के लिए मोर देन इनफ है I would say. Even आपको दोस्तों जो ये नेचुरल कूलिंग है ये भी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी इसके अंदर, क्योंकि हमने बहुत हैवी हीट सिंक लगाई है इसके अंदर, बहुत हैवी हीट सिंक। तो उस कारण से इसे हम Home audio में यूज़ कर सकते हो आप, इवन विदाउट फ़ैन ऑल्सो। थोड़ा गर्म जरूर होगी ये हीट सिंक, बट आईसीज़ के लिए टोटली फाइन है, क्योंकि इन आईसीज़ का जो ऑपरेटिंग टेम्परेचर होता है बहुत ज़्यादा होता है, हंड्रेड डिग्रीज से भी ज़्यादा पे ये ईजिली ऑपरेट कर सकती है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा पे। बात करते हैं स्पीकर आउटपुट की कि आपको speakers कहाँ पर कनेक्ट करने हैं। उसके लिए हमने काफ़ी हाई क्वालिटी के यहाँ पर स्क्रू कनेक्टर्स प्रोवाइड करें। तो ये कनेक्टर्स थोड़े से हमें अलग टाइप के कनेक्टर्स मिले थे और अच्छी क्वालिटी वाले। तो दोस्तों ये है इसका स्क्रू कनेक्टर, अलग से बाहर मैंने निकाल के दिखा दिया है यहाँ पर। तो इस टाइप का है, एक स्क्रू ड्राइवर के सहायता से जिसको आप इजीली खोल सकते हैं कुछ इस प्रकार से। ये देखिए खुल रहा है, दूसरे वाला भी खोल लेते हैं। ये देखिए कुछ कुछ इस प्रकार से खुल जाएगा। यहाँ पर हम वायर इंसर्ट कर सकते हैं। ये आप देख रहे होंगे ये बिल्कुल सीधा है। ये इस कनेक्टर की एक खासियत है कि बिल्कुल ये सीधा खुलता है और सीधा ही बंद होता है। तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग कनेक्शन इस पर मिलता है और हाई क्वालिटी भी इसकी हाई है। तो जो करंट की रेटिंग है, जो करंट की हैंडलिंग है इसकी, वो भी काफ़ी अच्छी रहने वाली है। तो नेक्स्ट चीज़ अगर हम बात करें यहाँ पर दोस्तों, तो ये जो कनेक्टर आप देख रहे हैं थ्री पिन कनेक्टर, ये इस सर्किट के लिए इनपुट कनेक्टर है, जहाँ पर आपको ऑडियो सिग्नल देना है। फ़ोन से भी आप इसे चला सकते हैं, प्री एम्पलीफायर भी यहाँ पर लगा सकते हैं और भी काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर आप कनेक्ट कर सकते हैं सिग्नल इनपुट देने के लिए। तो ये थ्री पिन कनेक्टर है, ये आपको पता ही है ज़्यादातर सर्किट्स में मिलता है, यही हम भी दे रहे हैं इस सर्किट के साथ। और अगर यहाँ पर लास्ट में बात करें तो ये है bridge rectifier, thirty five amperes का ब्रिज रेक्टिफायर यहाँ पर लगा दिया गया है दोस्तों, ताकि हमें बहुत ही हाई रिलायबिलिटी इसकी मिले और सर्किट काफ़ी अच्छा चलता रहे सालों साल। हाँ, तो ये जो दोस्तों डिज़ाइन भी जो है पीसीबी का, ये भी हमारा ही बनाया हुआ डिज़ाइन है सॉफ्टवेयर में।
तो ये जो बोर्ड है दोस्तों, ये एक limited edition board है, जैसे कि आप वीडियो के टाइटल में भी पढ़ सकते हैं, जिसका मतलब है कि ये जो बोर्ड है ये हमारे पास केवल और केवल ट्वेंटी पीसेस ही अवेलेबल है। उसके बाद दोस्तों ये जो बोर्ड है ये दोबारा नहीं आएगा, ये कम्प्लीटली डिसकंटिन्यू हो जाएगा और T D A seven two nine four का कोई और डिज़ाइन हम ज़रूर डिज़ाइन करेंगे, बट वो दोस्तों इस डिज़ाइन से कम्प्लीटली डिफरेंट होगा। तो इसे दोस्तों जल्दी से जल्दी आप परचेस कर सकते हैं ताकि ये आउट ऑफ स्टॉक ना हो जाए और ये डील आपके हाथ से ना निकल जाए। तो बात कर लेते हैं प्राइस की, जो कि दोस्तों स्क्रीन के ऊपर भी लिखा आ ही रहा है शुरू से। तो पहले दोस्तों हमने ये एस्टिमेट किया था कि इस बोर्ड का जो प्राइस होगा वो होगा fourteen hundred rupees including shipping, but क्योंकि दोस्तों इसके अंदर जो ये सिंगापुर वाली आईसी है ये हमें स्पेशली इंपोर्ट करवानी पड़ी, तो जिसकी वजह से इस आईसी का जो प्राइस हमें पड़ा वो डबल प्राइस पड़ा नॉर्मल आईसी से। जो नॉर्मल ये एस वाली आईसी होती है इससे डबल पड़ा इसका प्राइस, जिस वजह से इसकी कॉस्ट वन फिफ्टी रुपीज़ और एक्स्ट्रा हो गई। तो जिससे कि इसका अब जो फाइनल प्राइस आया है वो आया है fifteen hundred fifty rupees, one five five zero rupees including shipping throughout India. आप इंडिया में कहीं पे भी इसे ऑर्डर कर सकते हैं दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करके। तो आइए दोस्तों अब एंड में हम इस बोर्ड की टेस्टिंग कर लेते हैं, और अगर आपको ये बोर्ड पसंद आया हो तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक भी करें। INDIAN XTREME AUDIO आपके लिए ऐसे प्रोडक्ट्स लेकर आता रहेगा, तो बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों इस बोर्ड में हमारे पास दो पीसीबीज हैं। बेसिकली दोनों में कुछ भी फ़र्क नहीं है, सिर्फ एक ही फ़र्क है कि बैक साइड में एक में थोड़ी सी डिफरेंट फॉन्ट की ब्रांडिंग है, एक में थोड़ी सी डिफरेंट फॉन्ट की ब्रांडिंग है, बट दोनों ही सर्किट एग्जैक्टली सेम सर्किट है, कोई भी डिफरेंस नहीं है दोनों सर्किट्स में, आप देख सकते हैं। तो आपको इन दोनों सर्किट में से कोई भी मिल सकता है, तो ऐसा कोई डिफरेंस नहीं है, आपको ये भी मिल सकता है, ये भी मिल सकता है, डिपेंड्स ऑन the availability.
तो दोस्तों यहाँ पर इस बोर्ड के कनेक्शंस की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रेड वाला जो कनेक्टर है यहाँ पर हमारा ट्रांसफार्मर लगेगा। ये है टोरॉइडल ट्रांसफार्मर जो कि हमने इसके साथ कनेक्ट किया है चौबीस जीरो चौबीस का। इस बोर्ड में जो लास्ट सप्लाई चलेगी वो चौबीस जीरो चौबीस ही चलेगी, क्योंकि इसमें पैंतीस वोल्ट्स के कैपेसिटर्स लगे हुए हैं। और जैसे कि आपको पता है जो कैपेसिटर्स लगाए हैं वो विशे इलेक्ट्रॉनिक्स के लगाए हैं, जो कि one of the best brands में काउंट होता है दोस्तों। और बाकी सारे कंपोनेंट्स भी इसके अंदर विशे इलेक्ट्रॉनिक्स के ही है। तो इससे होता क्या है, जैसे ये पैंतीस वोल्ट रेटेड कैपेसिटर है तो ये पैंतीस पे आराम से चलेगा, कोई इशू नहीं होगी इसको। लेकिन जो seven two nine four I C है उसमें हम और ज़्यादा भी दे सकते हैं वोल्टेज, आपको पता होगा, बट उससे क्या होता है ये बहुत ज़्यादा हीट करती है और जो आईसीज हैं उनकी लाइफ भी कम हो जाती है, बहुत कम आपको रिलायबिलिटी इश्यूज आने लगेंगी काफ़ी जल्दी। इसलिए हमने इसे twenty four zero twenty four पे चलाया। हालांकि जो आईसी है वो भी इसके अंदर ओरिजिनल लगाई हुई है, मैं दोबारा से आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पर।
और ये जो दो कनेक्टर्स आप देख रहे हैं, ये है लेफ्ट चैनल आउटपुट, ये है राइट चैनल आउटपुट। ये भी हाई क्वालिटी स्क्रू कनेक्टर्स हैं। और यहाँ पर है इनपुट। लेफ्ट साइड वाला जो है वो लेफ्ट की इनपुट है, बीच वाला ग्राउंड रहेगा और राइट वाला राइट चैनल की इनपुट है। तो इसी प्रकार से आपने इसे कनेक्शन कर देना। बहुत ईजी है, बहुत ज़्यादा ईजी। बस ट्रांसफार्मर लगाओ twenty four zero twenty four volt A C का। आप यहाँ पर ट्वेंटी ज़ीरो ट्वेंटी भी लगा सकते हैं और थोड़ा बेटर चलेगा, हीट कम करेगा। और लेफ्ट और राइट वाला जो है चैनल की आउटपुट आपने यहाँ से लेनी है, लेफ्ट चैनल का स्पीकर, राइट चैनल का स्पीकर। यहाँ पर हमने कलर एक जैसे लगा रखा है बट कोई इशू नहीं है। इसके अंदर यहाँ पर प्लस माइनस जो पोलैरिटी है इनकी वो भी हम मेंशन कर देते हैं वीडियो में। तो इसी के साथ दोस्तों ये बोर्ड के कनेक्शंस है बड़े ईजी। तो टेस्टिंग से पहले दोस्तों एक बार ऑन करके देख लेते हैं। हमने सीरीज में लगाया, वैसे आपको जरूरत नहीं है ये सब करने की, because हम जो प्रोडक्ट देंगे वो पूरा टेस्ट करके देंगे प्रॉपरली। हम ऑन करते हैं इसे, तो सीरीज बल्ब जला एक सेकंड के लिए, फिर ऑफ हो गया, मतलब कि कैपेसिटर्स चार्ज हो गए हैं। तो अब बस हम इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं।